रागे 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 सदा बिराजो कंते में आए अकबर और बीरवल के किस्ते हम्याल हमेरा ही सुनाए जिनके किस्ते इस जहान में जन जन को रह खूब लभाए राजा भीरवल की किस्तों में बड़ी बुद्ध माने दिखलाए राजाबीरवल थे दरवाली बादसाय अकवर के समझाई जो नव रतनों मैंसे एक थे राजाबीरवल तुम्हें बताए हर सवाल का जवाब देते बड़ी चतुर्ता से समझाई बुद्ध मान बीरवल अकवर के बुद्धी मान बीरवल अक्वर के सलाह कारत खास बताएं जिनकी सलाह बिना अक्वर तो कोई फैसला लेते ना अक्वर के वो मित्र करीबी रहे बीरवल तुम्हें बताएं बच्पन से ही राजा बीरवल रहे चतर बहताई समझा जिनका जन में हुआ है एमपी मैं सीधी जिला रहे बतलाएं जन में थे जो ब्रामान कोल मैं गाओ भोगरा हैं समझाएं पंडित महेस दास नाम था जिनका पेहले तुम्हें बताएं पत्नी उर्वसी देवी जिनकी पुत्री सौदा माडी बताएं वो एक पनवाडी थे जो बैचां करते पान बनाएं महेस दास किये दुकान से महेस दास कि दुकान से अक्वर बादसाह पाने मगाएं चूना कथा लगा के नोकर महेस दास कि पास बताएं वो बोला बादसाह हमारे पावभार चूना रहे मंगाएं महेस दास तब सोच में पड़ गएं मन में रहे विचार लगाएं बादसाह तू इतना सारा चूना आज रहे मंगवाएं लगता है अभी इसनों करकी जान गई आपत में आएं सायद इसनों करने पान में जादा चूना दिया लगाएं जिसका रण यक वर के गाल पटें कट गए होंगे पानी खिलाएं इसका बदला लेना चाहें इसी का बदला लेना चाहें बादसाह ना कर से हाएं इसलिए ना कर को खिलाने पाओ भर चूना रही मंगाएं सोच समझ कर महस दासने नोकार को दीना समझाएं अगर तुम्हें बादसाहें तुम्हारे जगरान चूना दें जो फिलाएं तो इतना ही घीपी लेना पर ना दोग जान गबाएं नोकर पाओ भर चूना लेकर अकवार केडेगे पहुचा जाएं बादसाहें ने उस नोकर को जगरान चूना दिया खिलाएं तब नोकर को महस दास की कही बात गई आदे बुआई घीपी लिया उसने ही उतना जितना चूना दिया खिलाएं जब नोकर को अगले दिन भी जब नोकर को अगले दिन भी देखा बादसाहें ने आय पूछा जिन्दा रहा तू कैसे किसने तुझ को लिया बचाएं नोकर बोला पनवाडी ने पता दिया बचने का उपाएं चूनाया अपने मुझे खिलाएं उसने घीदी ना पिलवाएं देख चतुरता महस दास की दंग रह गई अकवर हाएं उसने तब उस पनवाडी को राज भवन लीना बोलवाएं उसने महस दास को अपना सलाहिकार तब लिया पना राजा वीरवल नाम दे दिया बाद साहिने उसको जाएं होने लगी जलन वीरवल से अकवर के साले को हाँ तभी वो अपनी बेहन से बोला तभी वो अपनी बेहन से बोला वीरवल का पद दे उदिलाएं तब रानी ने करी से फारे से बाद साहिने अकवर से जाएं गोला अकवर भाई तुम्हारा इसका बिल हो सकता ना आए ना मानो तो इसकी परिच्चा लेकर लेता हूँ अजमार उन्हों ने एक रस्ती को तुकड़ा साले को दीना पकड़ा और कहा तुम्हे इस रस्ती से धन कमा पर देओ दिखाए लेके रस्ती बाद साहिका साला घूमा सिहर में जाए लेकिन नहीं समझ पाया वो रस्ती से घन केसे कमाए घूम तपरता सारे सेहर में लोटा साम को भी न कमाया कर वो बोला है राजने आकर वो बोला है राजन हम क्यों उल्लू रहे बना इस छोटी रस्ती से कोई धन कमा सकता है ना तभी वो रस्ती बाद साहिका भीन भीरवल को पकड़ाए जाओ भीरवल तुम रस्ती से धन कमा कर देओ दिखाए तब उस रस्ती को ले करके पहुँच भीरवल सेहर में जाए लगे नापने वो गलियों को रस्ती से दिये जिन हे लगाए यही देख कर जनता सारी भाई एकठी वहां पताई पूछ लिया बीरवल से सबने क्या हो रहा यहां बतलाई बोले भीरवल अकवर वारिशा है कलिया छोड़ी रही कराई अकवर काया देश सुनाता अकवर काया देश सुनाता जनता गई बहुत घबड़ा किसी का पूरा मकान जा रहा किसी का याधा रहा था जहां बोले लोग सभी बीरवल से बीरवल हमको लेओ बचाए हमसे तुमरे से बतले जाओ यहां सडक तुम ना बनवाए राज मार्ग बनवाने को तुम जगह और कही चुन लो जाए राज बीरवल को लोगो नया काफी दौलत दई गहां लेके बीरवल धन वो सारा लोट गए दर्वार में जाए बाद साह को उस रसी से धन कमा कर दिया दिखां देख बुध मानी बीरवल की तब वो रानी गई लजाए कहने लगी वीरवल तुम सा कहने लगी वीरवल तुम सा कोई भी हो सकता नाए एक बार अंग्रेज कही से पहुचा उस दर्वार में जाए बोला अकबर वाद साह से सुनियों राजन ध्यान लगाए मैं सारी दुनिया में घूमा मिली सपलता मुझ को नाए प्रेशन उठ रहा जो मन में मेरे जिसका उत्तर दियों बताए पहले मुर्गी आई थी या पहले अंडा गया था यहाँ बोला अकबर ही परदेशी तुमने हमें दिया उलजाए इसे प्रेशन का उत्तर अब तो बीरवाली ही देंगे समझाए बोले बीरवाली इसका उत्तर एक सर्थ परदूगा जाँ एक प्रेशन के अलाबा दूजा एक प्रेशन के अलाबा दूजा प्रेशन हमें पूछोगे नाई पूला वो अंग्रेज आपकी सर्थ हमें मन्जूर बताई पहले मुर्गी आई थी या पहले अंडा गया था आई बोले बीरवाल पहले अंडा आया था तुमको बतलाई बोला वो अंग्रेज बुके से आया अंडा दियो बताई बोले बीरवाल दूजे प्रेशन का उत्तर मैं अब दूगा ना यही सत रखी थी मैंने तूजा प्रेशन पूछोगे ना देख बीरवाल की चतुराई गया था वो अंग्रेज लजाई अक्बार और बीरवाल के किसे है मसुहूर बहुत बतलाई था एक नाई जो बीरवाल से एक थनाई जो बीरवाल से जलता था इतना बतलाई बीरवाल को मरवाने की जिसने एक योजना लई बनाई बाद साही अक्बर वो बोला राजन का जब हो गया हाई मैंने तो एक सफना देखा आप एक पूरवाज गई दिखाए वो बोली हम परिसान हैं बीरवाल को यह देओ पठाए बोला अक्बर सरगे लोक में बीरवाल को कैसे पहुँचाए बोला नाई तब अक्बर से इसकी फिक्र करो तो मिना इसका इंतिजाम कर डाला लेओ बीरवाल को बुलवाए नाई ने तो पहले से ही एक चिताली नीधी बना आये अक्बर को दिखलाई जिसमें अक्बर को दिखलाई इसमें देंगे बीरवाल को बेठाथ इसके बाद हम सब मिल करके बेंगे चिता में आगी लगाए सीधा स्वर्ग लोक पहुचेगा खबर पूर बजों की ले आए बीरवाल सोचे इना आई तो बेगाए आज मुझे मरवाए बोले भीरवल तब अक्बर से आग्या का पालन हो जाए पहले कुछ हपतों की मोहलत हमको देओ तुम्हे समझा स्वर्ग लोक में जाने कितने राजा ने मुझे को दिन लग जाए इसी लिए बच्चों का सारा इंतिजाम हम करके जाए तब अक्बर ने समय दे दिया राजा बीरवल को बत लाए फिर तो बीरवल ने घर जा करें फिर तो बीरवल ने घर जा करें खोदी एक सुरंगे बताए करके रातो रात पर इफ्स्रम कुछ हपतों में ही समझाए घर से लेकर चिता चोतरा ठक वो सुरंग दई पोहँचाए इतना करके कामे बीरवल अक्बर के डेग पोहँचा जाए बोले में तैयार हुरा जन फे जो स्वर्ग लोक में जाए आप अक्बर ने चिता में चिन कर दीनी उसमें आँच लगाए तभी बीरवल सरक गया था खोदी हुई सुरंग में जाए पोहँच गई वो अपने घर में सास चैन की लेली जाए बीरवल तो मर गया जान कर नाई गया बहुत हरसा छे महिने तक राजा बीरवल छे महिने तक राजा बीरवल तुब के रहेत घर में जाए छे महिने में उन्होंने अपनी लंबी दाढ़ी लई रखां छे महिनों के बाद बीरवल पहुच गई दरवार में जाए बाद साह पहचान ना पाए राजा बीरवल को समझा तभी बीरवल में अक्वर को अपना नाम दिया बत लाए और कहां में अभी अभी तो लोटा स्वर्गे लोक से आए इस नाई ने सच ही कहा था पुर्खे आप के हैं परिसान उनकी लंबी लंबी दाढ़ी मैं भी देख हुआ है रान चलने फिरने में दिक्कत है दाढ़ी पेरों से दब जाहें बोनाई को बुला रहे हैं बोनाई को बुला रहे हैं वहां कोई नाई है नाई छे महिनों में मेरी डाढ़ी देखो इतनी बढ़ गई हाँ आपी सी नाई को राजन स्वर्ग लोग में देव पठाए लोट आएगा कुछ ही दिना में पूर बजों के बाल बनाई इतना सुन कर फिर तो नाई पाओ पड़ा रहे हैं महाराज मुझे बचा लीजिये मैंने जूट कहा था याँ बोला अकबर मुझे तभी से तुम पर था संदेह बताए लेकिन भीर बल की चत्तुराई परली ना बिसबास जमाई इसी लिए खा मोस रहा मैं तुम्हें मिलेगा धंडे बताए अकबर और भीर बल की किस से हैं तमाम जो ग्यान बढाए लिखारा मैंस भाईया ने आला संजू पागेल ने दिया सुनाई संजू पागेल ने गादिया याला संजू पागेल ने बताए लिखारा मैंस भाईया याला